है विलकम विवर्स माइनीम इस फार्मा बॉई एन आएम फार्मस है तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले वीटैमिन डी के बारे में तो रिसेंटली मुझे एक चीज रेलाइज हुई कि जब भी हम सन में जाते हैं मतलब सूरच की रोशनी में जाते हैं तो जो भी लोग vitamin D के supplements लेने के बारे में सोच रहे हैं तो उन्हें always इस चीज़ को reconsider करना चाहिए कि अगर हमारे पास सूरज जैसा एक अच्छा source है vitamin D का तो उसे अगर हम नहीं लेते हैं तो सिर्फ सूरज के रोश्णी में जाने से ही हमारे सारे vitamin D की जो मतलब नीड है वो अगर सॉर्फ हो सकती है तो क्यों हम अपना पैसा medicine के पीछे खर्च करें दूसरी बात यह कि जब भी हम early morning बाहर निकलते हैं तो बाहर की जो साफ हवा है जो air है तो वैसी हवा में स्तास लेने से हमारा mood जो है वो अच्छा होता है हमारी जो immunity की power है वो increase होती है सूरज में जाने से तभी जो लोग है मतलब जो पुराने लोग है बुढ़े जो भी हो गए तो वो भी लोग यही सहिस करते है कि हमें early morning जो मतलब सुवे सुवे उपना चाहिए बाहर खुली हवा में जाना चाहिए तो ऐसे कुछ benefits होते है तो वीडियो बनाने का motive बस इतना है कि vitamin D के supplements अगर आपके लेनी के बार में सोच रहे तो दोबारा सोचिए क्योंकि सूरज की रोशनी से sufficient amount में vitamin D जो है वो मिलता है और दूसरे भी additional benefits मिलते हैं जैसे कि मूड अच्छा होता है हमारी जो immunity strong होती है और overall हमारी mental health के लिए अच्छा है आपकी चीज काफी बार देखेंगे कि अगर हम एक महिना बरी अगर हम सूरज की रोशनी में नहीं जाते है तो उसके होता क्या है कि हम dull महसूस करता है हमारा brain अच्छे से काम नहीं करता है तो उसके बीचे वज़ाई है कि हमारी जवन सूरज की रोशनी आपको में पढ़ती है तो हमारी brain की activity भी इस है वहाँ पर increase होता हुआ काफी जो है report ने claim किया हुआ है तो आप ये भी चीज आप जो अच्छे कर सकते है कि अगर आप सूरज की रोशनी नहीं लेंगे तो आपका effect आपकी mental health में भी पढ़ता है कहने का मतलब इतना है सूरज की रोशनी में चाहिए vitamin D की भी नीर आपकी fulfill हो जाएगे और दूसरे भी additional benefits इसे मिलता है I hope वीडियो समझ में आ गया होगा फिर मिलता है SX एक नई वीडियो में तिल देन कीप आचिंग फर्मा बॉय and finally thanks watching